हाय वेलकम अगेन. आज मैं नर्सरी से लाए पौधे को repot करूँगी, जिसकी शॉपिंग हॉल मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है। ये नर्सरी से मैंने परचेज़ किया हुआ बहुत ही खूबसूरत पौधा है और आज इसको हम बहुत सिंपल तरीके से लगाएंगे। अगर आपके पास मिट्टी के अलावा कुछ भी नहीं है तो भी आप इस प्लांट को कैसे लगा सकते हो मैं आपको दिखाऊंगी। इस caledium में बहुत सारे बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं। अगर आप चाहो तो ये सारे बेबी प्लांट्स को डिवाइड करके अलग-अलग पौधे भी बना सकते हो। अगर आपके पास अभी कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं है तो इसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है जो आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हो, वो भी मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी। सो अंत तक ज़रूर से बने रहे। सबसे पहले हम प्लांट के हिसाब से पॉट को चूज़ करेंगे और उसके बाद हम थोड़ी तक गार्डन सॉइल को भरेंगे। हमें ख्याल रखना है कि जो भी हम मिट्टी लें वो चिकनी नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ उसमें कोई भी पौधा अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। और नीचे की ओर जहाँ पे ड्रेनेज होल है वहाँ पे हम ठिकरी को रख देंगे। पर ठिकरी हमें इस तरह से रखनी है कि जैसे ये हॉल है वो ड्रेनेज हॉल के ऊपर आना चाहिए ताकि वहाँ से पानी बहुत आसानी से निकल सके और मिट्टी वो ड्रेनेज होल के अंदर ना फंस जाए। यानी ड्रेनेज होल के ऊपर ठिकरी रखने के बाद इसके ऊपर हम गार्डन सॉइल को भरेंगे। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं करने वाली हूँ इसको आप टोटली अवॉइड भी कर सकते हो, क्योंकि कोई भी पौधे को के लिए ये स्टेप अभी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जब ये पौधा बड़ा होगा तब उसकी रूट्स को वहाँ से एनर्जी मिलेगी। इसके लिए ये स्टेप मैं कर रही हूँ, यानी कि इसके ऊपर मैं एक लेयर बनाऊँगी वर्मी कंपोस्ट का। मैं जनरली वर्मी कंपोस्ट ही यूज़ करती हूँ क्योंकि इसको मैं घर पे बनाती हूँ। अगर आप भी घर पे वर्मी कंपोस्ट बनाना चाहते हो तो मेरी इसके ऊपर सेपरेट वीडियो है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। अब एक लेयर वर्मी कंपोस्ट का बनाने के बाद इसके ऊपर हम फिर से एक मिट्टी की पतली सी लेयर बना देंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल रूट्स इस कंपोस्ट को टच नहीं करने चाहिए, अदरवाइज़ वहाँ से कभी-कभार फंगस भी लग सकता है। रेनी सीज़न एक्चुअली सबसे बेस्ट टाइम होता है कोई भी पौधे को repot करने के लिए, कोई भी कट, कटिंग्स को लगाने के लिए। सो, इस मौसम में अगर आप कोई भी पौधे को repot करोगे तो डेफिनेटली आपका पौधा लग ही जाएगा। अब हम ये जो पौधा है इसको पन्नी से निकालेंगे, उसके लिए इसको हम कैंची से काट ही लेंगे ताकि हमारी कोई भी रूट्स डैमेज ना हो। जनरली एक रेशियो के हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा पौधों में सिर्फ दो ही बार सॉलिड फर्टिलाइज़र डाला जाता है, एक तो अगस्त में और एक गर्मियाँ शुरू होने से पहले। जैसे कि मैंने अभी वर्मी कंपोस्ट का यूज़ किया, इस तरह से आप गोबर का खाद भी बना सकते हो, वेजिटेबल पील का भी सॉलिड फर्टिलाइज़र बना सकते हो। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आपके पास ये कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप उसको घर पे बना लो, जो बहुत आसानी से बन जाता है। ये हमने पन्नी से निकाल लिया और इसमें रूट बहुत ही अच्छे से डेवलप हो चुके हैं।
हालांकि ये बिगिनर स्पेशल सीरीज़ है तो इसके हम अलग-अलग जो पप्स है उसको डिवाइड नहीं करेंगे, उसको हम डायरेक्टली ही लगा देंगे, क्योंकि बिगिनर से अगर कोई भी गलती हो जाएगी तो पौधा ख़राब हो सकता है। तो सबसे पहले हम मिट्टी को हल्के हाथों से निकाल देंगे जहाँ तक हो सके। इसकी मिट्टी बहुत ही अच्छी है तो इसको हम रीयूज़ भी कर लेंगे। इसकी मिट्टी जो है वो ब्लैक इन कलर है, यानी कि इसमें ऑर्गेनिक मैटर बहुत अच्छी तरह से डाला हुआ है। हर एक मिट्टी की एक पहचान होती है, यानी कि जो ब्लैक इन कलर मिट्टी है उसमें ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है। कहीं पर रेड कलर की मिट्टी होती है यानी कि उसमें आयरन की मात्रा ज़्यादा है, उसमें ऑर्गेनिक मैटर बहुत कम है। और कहीं पे आपको भूरी यानी कि ग्रे कलर की मिट्टी दिखेगी, सो उसमें तो बहुत कम मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर है। तीनों मिट्टी सही है, आप तीनों में से कोई भी मिट्टी यूज़ कर सकते हो। आपके यहाँ की मिट्टी इस कलर से मैच नहीं होती है, सो डोंट यू वरी, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। सो, ये ऊपर का जो पोर्शन है वो तो मिट्टी निकल रही है, पर नीचे की मिट्टी नहीं निकल रही है, वो थोड़ी हार्ड हो चुकी है। तो उसको हम अभी पानी में थोड़ी देर के लिए भिगो देंगे ताकि आसानी से वो रूट से अलग हो सके। इसके लिए आप कोई भी प्लेट, गमला या कोई भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर हमें सिंपली पौधे को रख देना है और पौधे में पानी थोड़ा सा भर देना है। थोड़ी देर के बाद अपने आप ही जो मिट्टी है वो गीली होने के बाद आराम से निकल जाएगी। आप देख सकते हो कि बहुत आसानी से अब इसकी मिट्टी निकलने लगी है। जैसे हाथ में लिया उस तुरंत ही मिट्टी निकल गई और उसके जो रूट्स है वो भी अलग हो चुके हैं, यानी अब इसको हम डायरेक्टली लगा सकते हैं। इससे ज़्यादा मिट्टी निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर पूरा रूट बॉल हम निकाल देंगे तो फिर लगने में थोड़ा और टाइम लगेगा और इसकी मिट्टी ऑलरेडी अच्छी है तो इसकी पूरी मिट्टी को हम नहीं निकालेंगे। कोई भी पौधे को लगाने के टाइम पे उसमें फंगसाइड ऐड करना ज़रूरी है ताकि हमारे पौधे में फंगस का अटैक ना हो। मैं इसमें टर्मरिक पाउडर का यूज़ करूँगी जो कि ऑर्गेनिक फंगिसाइड है और वो हर एक घर में बहुत आसानी से अवेलेबल होता है। और इसके ऊपर हम फिर से गार्डन सॉइल की एक पतली सी लेयर कर देंगे और उसके बाद हम इस पौधे को इसके ऊपर एज इट इज़ रख देंगे। जो साइड का जो पार्ट बचा हुआ है उसको हम मिट्टी से भर देंगे और उसको मिट्टी से भरने के बाद उसको हम हल्के हाथों से प्रेस करेंगे ताकि इसके अंदर कोई एयर पॉकेट्स ना रह सके। अगर एयर पॉकेट्स रह जाएंगे तो इसके अंदर फंगस का अटैक होगा और अच्छी तरह से पौधा जो है वो ग्रो नहीं करेगा। ये जो मिट्टी है इसके अंदर अभी मैंने कोई भी कंपोस्ट का यूज़ नहीं किया हुआ है, सिर्फ गार्डन सॉइल ही मैंने ली हुई है। इसलिए आखिरी में हम इसके अंदर एक पतली सी फिर से लेयर बना देंगे वर्मी कंपोस्ट की, और वर्मी कंपोस्ट की लेयर के ऊपर फिर से हम एक मिट्टी की लेयर बना देंगे ताकि जब भी हम पानी डालेंगे तो कंपोस्ट नीचे पानी के साथ बहता रहेगा और हमारा पौधा ग्रो करता रहेगा। इसमें मिट्टी हम यहाँ तक भरेंगे और ऊपर का इतना पार्ट खाली रखेंगे ताकि जब भी पानी हम देंगे तो वो नीचे तक अच्छे से पहुँच पाए। और पानी हम यहाँ तक देंगे, अगर कम जगह रहेगी तो पानी सिर्फ आधे तक ही पहुँचेगा, रूट्स तक पानी नहीं पहुँच पाएगा।
बट अगर आपके पास कंपोस्ट नहीं है, सॉलिड फर्टिलाइज़र नहीं है, तो उसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है वो मैं आपको दिखाती हूँ। इसका अल्टरनेटिव है वेजिटेबल पील फर्टिलाइज़र। हम हमारे किचन में हर रोज़ वेजिटेबल्स का यूज़ करते हैं। उसकी जो पिल्स होती है उसको आपको आठ दिनों के लिए पानी के अंदर भिगो के रख देना है और आठ दिनों के बाद आपको उसको छान लेना है और इक्वल अमाउंट में इसमें पानी ऐड कर देना है। फिर आप इसको, इसका as a liquid fertiliser use कर सकते हो। पर अगर आपने जब सॉइल मिक्सचर रेडी किया था तब कोई भी सॉलिड फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं किया है तो इसको आपको आठ या दस दिन में एक बार यूज़ करना ज़रूरी है। ये अल्टरनेटिव है, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप हो सके तो सॉलिड फर्टिलाइज़र घर पे बना लो, बहुत आसानी से बनता है। उसके ऊपर मेरी वीडियो है वर्मी कंपोस्ट घर पे कैसे बना सकते हैं। और अगर आप वेजिटेबल पिल फर्टिलाइज़र बनाना चाहते हो तो उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो है। जो ये दोनों वीडियो आपको इस वीडियो के अंत में शो होगी, वहाँ जाके आप दोनों वीडियोस को देख सकते हो। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट बता करके बताएं। तब तक के लिए बाय बाय, हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में।